तेहवार को समझते हैं, ये तेहवार मसीही दुनिया में अनोखा तेहवार है, जिसमें उनका बात जग्यदे पर सवाथ है, और ये वो तेहवार है, जिसको अमन का निशान कह सकते हैं. समनामती का तेहवार कह सकते हैं, इसलिए नहाएद खुश होंगे और अगर आप वाके ही इस तेहवार के मौका पर कुश हैं, तो जोड दर्दानिया मुझाएं जिसमें कुपत हैं, पूरी कुपत हैं। मुषी के लिए इस ते हमारों को जबादाने और जोट से, और जोट से, पुरे जोट से, पुरी कुवर्ट के कार मुषी के नाम को जबा है। उस वड़ लोट उस देने पज़्डवार रजिया के रास्ते में डारिया बचा रहे थे। उस वड़ लोट उस येसु मुषी के लिए पूरे लोट से, पुछ से, अपने रादे बचा रहे थे। हम कुशी के साथ, जोट के साथ, उन जोट आलियों है, मुषीया का इतिक अबाल कहें और उसके नाम को जड़ा दे। जड़ का या, आलियो, सक्तल आलिया का, अथना, रखना रखना, रखना, रखना रखना, रखना हो जना, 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 हो जना ये शुशी के पाक कदूस और जलाली ना में आप सब की सलामती हो और गोश्च करें बेने बेनों के साथ हात मलाते हुए कहें आप की सलामती हो एक दूसे की सलामति का डिन है और वसी के उस जनूस को जो वहाट ही शाहान था उसमें आज हम थुड़ी देर के बाद शरूप होने को हुआ इसमें कुछ रहे और खुशी में खुड़ा मुझी स्टाइश करे पाकलाम का हिस्सा जो आपके साथ शेयर किया गया है जो तलावत हुआ है इसमें मती रिसूल इस बात को बियान करते है मती रिसूल इस बात को हमारे सामने पेश करते है कि जिस दिन येश्व मसी येश्यलम में दाखिल हुए और येश्यलम में दाखिल होने के ये कोई पहला मौका नहीं था येश्यलम में मसीयां हमेशा दाखिल होते थे आते रहते थे जाते रहते थे इदे तहवार सारे यहां ही मनाया करते थे लेकिन आज के दिन जिसको हम बड़ी खुशी के साथ पांट संड़े के दोर पर मना रहे हैं आज के दिन मसीही दुनिया में मसीया का यरुशलम में दांखला जो है ये थोड़ा मुख्लिफ बन के बहुत जैदा मुख्लिफ नदर आ रहा है ये सुशी यरुशलम में दांखल तो हुआ चाहते हैं लेकर चाहते हैं कि उनके पास एक गदा हो ये सुशी यरुशलम में तो दांखल होना चाहते हैं लेकर आज ये चाहते हैं कि वो गदे पर सवार होकर यरुशलम में दांखल हो क्योंकि जो बादेशान गदे की सवारी के साथ किसी दूशे मुलत में जाता था वो अमन का निशान समझा जाता था इसके नहीं ये होते थे कि बादेशा गदे पर सवार है इसलिए वो जंग नहीं चाहता अमन चाहता है बादेशा गदे पर सवार है वो जाता है कि अमन को शान्ती को काईं की अचाहे जंग ना की जाए कून ना बहे किसी का कोई कतर ना हो किसी को कोई किसी तरह से कोई टेंशन जो है ना दी जाए लहाज़ा गदे पर सवार होना एक अर्जीम निशान होता था यरुशलम में आज यरुशलम सी दाखल हुआ चाहते हैं लेकर वो चाहते हैं कि पहले की तरह नहीं आज वो एक अजीम निशान के साथ यरुशलम में दाखल होते हैं गड़ी की सावारी के साथ दाखल होते हैं लोग उनके इस्तिक्बाल को निकलते हैं शगियत उनके लिए बड़े पुरजोश नजर आते हैं हर सक्ष जो है गजिकी सवारी के साथ बादशा को बड़े जोर पुरजोश होता है और उसे कबूल करता हुआ नजर आ रहा है और उसके मूँ में एक नारा है हर सक्ष ये चाहता है कि लोगों को बताया जाए कि ये बादशा जो आ रहा है ये अमन और निशान लेकर आ रहा है इसलिए उनके मूँ पर ये नारा है बार बार इस Бात को दढ़ आ रहे हैं होशना होशना मुबारिक है वो जो खुदा उनके नाम पराता है आजमे बाला पर होशना और लोग उस जरूस में शामल हो रहे हैं वो उस जरूस में सिर्फ शामल होने के लिए नहीं बलके मुसी की इज़त और रहता राओं के लिए भी त्यार हैं वो अपने कपड़ों को रास्तों में बचा देते हैं ताकि जिस रास्ते यस्व मुसी जा रहे हैं और वो गदे पर सवार है और वो गदा जो है उसके पौँ जमीन पर ना लगे क्योंकि हमारा मसिया अमन का सलामती का निशान गदे पर सवार है और रब को पता होना चाहिए कि हमारा मसिया जो है हमारा खुदामन वो एक अजीम बादशाह है और कभी भी हिस्टरी में किसी बादشा का इस तौर से इतिकाबाल नहीं हुा अगर नो सलामती और सुला का निशान गदे के साथ भी किसी दूसरे मुलक में गया है तो उसके रास्ते में कभी किसी ने कप्ड़े नहीं बचाए कभी उसके रास्ते में किसी ने जो है खुझूर की डालिया नहीं पिचाई, दुरस्तो की डालिया नहीं बिचाई, किसी ने भी उसके लिए मुशना के नारे भलान नहीं किये ये बादशा अर्जीम बादशा है ये वो बादशा है जो इनका लाब पहरा करता है ये वो बादशा है जो आस्मान से आया है ये वो बादशा है जो आस्मानी मेखामों में से आस्मानी बातों को लेकर आया है येそう। बात्षा है जिसका आज इस्तकबाल किया जा रहा है। तो निकाह है इसलिए भी लोग उसके खुर्चोश इस्तकबाल के रही निकले थे क्यूंके उन्होंने महज़्दे देखे थे हैं उन्होंने महज़्दे पाएирован थे मैं इमान रखता हूू कि ऑगलीसिया में से बहुत से लोगों ने मौज़े और शफा को हास्व किया है। किपने लोगों ने कभी किजी एह बात में मसीया की शफा को हासल दिया है आपके बचे को खुदा ने मौट सा दिया है आपको मौट सा दिया है आपको शफा दिया है तो अगर आपने भी शफा पाई है उससे मर्ट सा पाया है बर्कत पाई है तो आपको भी पुरुश नजर आना जरूरी है आपको भी पूरे तौर से उसके इस्टेखाल के लिए पुरुश नजर आने ही जरुरे है क्योंकि वो कालो आज और अब तक जिक्सा है वो आज भी मौज़़़द करता है और उसने आपकी जिन्दगी में आप जोश हो, आप उस पर एमान लाएं, आप उस पर प्रुस्ट करें, आप उसकर यकीन करें, और खोश अरके नारे लिगाएं, बोजज़ा आपका है, शिफा आपकी है, बगत आपकी है, निजात आपकी है, खुदा की गुद्रत आपके लिए है, खुदा का जोर आपके ल आप पूरे तौर से खुदा पर इमान और पुरोसे में खुदा की इस्ताइश और तमजीत करें ये शर्म में ये दाखला ये सुम्जी का ये कोई अचानक नहीं है कोई हाथसा नहीं है ये कोई ऐसे ही नहीं है इसके पीछे खुदा के बंदा ने नबुवत की हुई थी जिक्रिया नबी ने नबुवत की थी कि वो गदे की सवारी के साथ आता है और लोग इस बात को समझते थे लेकर मैं समझता हूँ कि मुझे और आपको भी ये समझने की ज़रूवत है ये नबुवत पुरी हुई है ये आस्मानी मकाम मेंसे जो प्रोग्राम था जो जाओड को ढूँवा था वो आज नज़रा रहा है बुरा होता हुआ नज़रा रहा है इसलिए भी मेसीहियों को और ज्मीर ज़रूदा इमान में मजबूत होने की दरुग्रत है ये कोई हाथसा नहीं है ये अजानक नहीं है ये कोई ऐसे ही बात रूनमा नहीं हुई खुदा के ये प्रोग्राम में है कि मशिया गदे की सवारी के साथ यर्शलन में दाखल हो जब खुदा के मनसुबे में है तो आप खुदा के लोग हैं किने रोग गुदाम के लोग है तो फिर ये मनसूबा आपके लिए है जो पुरा हो रहा है जो हुआ है जो आज भी हमारी सिंद्गियों में हमें जोश से बढ़ता है इमान से बढ़ता है कुम्बच से बढ़ता है और हम गुदां की स्ताइश करते हैं मिसीह इमान में आज का दिन ममूरी नहीं है सब कह सकते आमें ये दिन बहुत आहम दिन है ये दिन हम सब के लिए एक एइद है अले लिया ये हम सबों के लिए एक एत है ये हम सबों के लिए खुशी की बात है और खुदा के जलार में हमें जो है चिपने के लिए और सेरा मस्पूत होने की ज़रोगा दे ये सब लोग जो उसके आगे-ागे पीछे-पीछे चल रहे हैं और अपने कपड़े बचा रहे हैं दरतों की डालिया बचा रहे हैं अंगूर की डालिया बचा रहे हैं अंगूर की डालियों को नहरा रहे हैं इसमें एक और दर्स भी शामल है अंगूर की डालिया जब भी इस आइन कौंग येरुशलेंग में कूण चु फॉर्ट की वटा के साथ श्रीक होते थे तातल होते थे उस وقت दो अंगूर की डालियों को लहराते थे उफाते थे और ये अंगूर की डालियों जो है उस वकत लहराई जाती थी जब ये देखा जाता के हमारी फॉर्ट ने फतर आई है और आज हमारा कमांडर येश। मसी येरुष्य्यम में पूरी वresy में भुरी वधा के साथ डातन गौरा है उसकी वधा के जंडे उस क्वाउम ने लहा कर उसाथ को ताबी झाब किया है खे हमारा येश। फात है वो हर तरह की मुश्क्ण पर फात है वो हर तरह के गनाप पर फादे है वो हर तरह की मौत पर गालब आया है वो हर तरह की बिमारी पर गालब आया है और वो हर तरह से हर एक की जिन्दगी में सदा को काइन करता है इसलिए उनके हाथों में खजूर की डानिया है और तुझूची जालियों को नहराते हैं और इस बात का आइलान करते हैं कि ये पारचा जो घड़े परसवार है बेरेशों कि ये गोड़े परसवार नहीं है लेकर ये पाते हैं ये गालबाय है इसने प्रीज के साथ को गुझ लहे इसने लोगों की मुश्कलाथ को दूर किया है इसने लोगों की परेशानियों को दूर किया है हर तरह के गुनाथ से लोगों को चिटका रही है इसलिए वज़ानिया लेहा का परदावार से गोशाना के नारे लिगाते हैं गोशाना के नारे लिगाते हैं गोशाना पकारते है लोग पुजोश नजर आ रहे हैं जब लोग मजीय की तारीफ और तमजीद करते हुए होशना के नारे बलंग करते हुए नजर आते हैं तो बहुत सारे लोग जो हैं वो परिशान हो गए मख़भी रहनमा जो है वो एक हस्द से बर जाते हैं और मख़भी रहनमा जो है वो परिशानी की हांगत में आ जाते है फकी और फ्रिसी यहूदी उलमा ये बात जो है उनको प्रसंद नहीं आती होशाना के नारे लग रहें बाध्चा का इस्थिकवाल हो रहा है बाच्छा का इस्तिकबाल ऐसा हो रहा है जो कभी भी पूरी हीस्ट्री में किसी बाच्छा का इस तरह से इस्तिकबाल नहीं हुआ इस बात पर वो लोग जो मज़भी थे वो लोग जो रहानी उल्माते उनको मुश्कल होनी शुरू हो गे उन्हों कहा इसको बाच्छा मान रहे है इसको बाच्छा मान रहे है इसको खुदा मन जान रहे है इसे प्रभु जान रहे है इसे ये अपनी जिन्दगी पे पूरे तौर से ले रहे है और वो गए और कहने लगे के इनको मना कर तुझे समझनी आती कि ये क्या आप कारते हैं ये तो होशना, होशना फकारे ये तो बार बार नारे लिगा रहे इनको मना कर इनको डांट ये सुम्जी ने कहा अगर ये जुब हो जाएं तो पत्जज़ लाव ठेगे होशना, होशना मुबारिक है वो जो कुदान के नाम से आता है आल में पाला पर होशना के नारे ये बलान धोल के अगर ये जुक हो जाए तो ये पत्थर जो इस दवारों में लगे हुए हैं ये पत्थर जो इर्द गिर्द आपको नदर आ रहे हैं आपकी खमोशी के सबक से गो गो उठेगे इसलिए अगर आप ये चाहते हैं कि आप जो जिन्दा रोख हैं आप जिन्होंने मौट सा पाया हैं आप जिन्होंने बर्कत पाई हैं आप जिन्होंने वशीप पर इमान रखा हैं आप जो खुदा के साथ साथ चलते हैं आप जो इस ईद के मौका पर शरीक हैं तो आपके बूम में भी भोशाना के नारे होने बहुत जारूरी है। अगर आप चुप होंगे तो फिर पथरों को मौका मिलेगा। कितने लोग चाहते हैं कि पथरों को मौका मिल जाए। कोई भी नहीं चाहता तो फिर बोर ये इस चुपात का जवाब देना है। होशना, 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 अगर आप रूक गये, तो पत्थरों को बहुना पड़ेगा। और मेरी नाच्चा है, कि आप जिनोंने खुदा को कबूल दिया है, आप ही होशना के नारे लिखाएं, आप जिनको खुदामन ने जबहान दी है, आप ही मजिया के नारे बलान करें, आप जिनको खुदामन ने चुना है, बलाया है, आप ही खुदामन के हुदूर, उसकी 27 श गृष्वाफ ध्रावू डोब इसलिए नारे लगा रहे थे क्योंके इनोने मौश से पाई थे यह नौश लिए पुर्चोच थे क्योंके वो मसिया की इज्जद आरह इसत्राम को समझँ नौट य क्योंकि वो यश्यू को पाफ्षाय जानते थे कितने लोग यश्यू को अपनी जिन्दगी का पाफ्षा जानते है कि इस बाफ्षापी जोतान के बिराएं ४ REMropolisत सांते हैenne अगर आप उसे बाद्चा जानते हैं, अगर आप उसे प्रभू मांगते हैं, अगर आप उसे मर्शी आ जानते हैं, अगर आप उसे मेचाज देहीं कर साथे हैं, अगर आप ये जानते हैं, उच जैसा कोई नहीं, उच जैसा कोई नहीं, उसका कोई शानी नहीं, उसकी कोई प श्रब न सब्सक्ता वो पें पिजिन बेई बें गांते क्ल रुक गेंNow क्या आप यसु श़ को नहीं के जांते क्या प्यार नहीं करते क्या आप यसु को probably बाचा रहे का ले का यह जाएक आपो užरके नाम को च्छाय को उसके इज़त है, ये उसका इकबाल है, ये उससे प्यार का इजहार है, उस मौच देगा इजहार है, उस पर तक काई निशान है, के आप ने परकत पाई है, आप भी मौच सापाय है, आप तो खुला में सलाम जी बच्ची है, वो छुना और सलाम जी का बाच्चा आपका उसके बिए धोन दमे के बता है और उसके नम को दिए हाएलुया। होशना होशना पोशना होशना वाक ही वो बाथशा इज़ Australians के नाइक है ये पाथशा अजीम बाथशा ιुखा इससे प्यार का जहार आज के दिए में कम जगाम आप तुदे करना है और उसकी विडियाई करनी है महरवानी से अपनी जगाहों पर ख़ड़े हो जाए कौई महरवानी से अपनी जगाहों को ले ले जन्दी से अपनी पूजिशन में हालेलुया अगर आप किसी दुख में मुशीबत में हैं तो उसके मजूर में अपने लगों को ले पेस लाट मेरी पान गौर से शुनिये आपको बहुत जामिने मना है आज फिर आप अपनी जिद्गी में मशिया की कुद्रत को हासल करने मनें आपको मशिया की कुद्रत चुए आलेलुया मेरे दिर ने था कि कुछ आपने जो कितना गुदार लोगों है लोग है वो को मैं बीट में भेजू के वो आप पर हास रखें लेकर जगा की कमी है वो बीट में से गुसर नहीं कर पाएगे लेकर फुदा का रूँ सरूर आप तक पहुचेगा रुषिया का रूँ आप तक पहुचेगा वो आपको और पुर्जोस बनाएगा आये जुना स्री जी बाट पी आये जुना स्री बाट हालेलुया मोटल दिखीजिए हालेलुया हालेलुया राप पाप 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 कर्शी हालेलुया खुदा मोट आपको और पुर्जोस बनाएगा आपकी जिन्दगी में वो ने जात को आपकी जिन्दगी में है वो उसकी गुद्रत में हालेलुया आपकी बर्कत बच जाएगी, आपकी शिफा हो जाएगी, आपके दुख जाते रहें, आपके भीबारिया जाते रहें, आप भी अर्शूर जी को पकारें, और उसकी इस्ताइश करें, खाले लू या रभागा। पिर गया मैं हो, तू फाला हिचे, मेनु लोड तेरी आई दूात दिश्ट करें हर एका अप दाम की जुन बंद हो जाएं कहें के यसुजी हमें आपकी जुन होता है और आपके जिवाओना कोई नहीं बिना और आपका यसुब आज बड़े वहाला ना तरिके के साथ बड़े उन्दातर के जाज रच्ट में घाखों किया उस पूशंगो उस दाप बल करने के लिए उसने अपनापो पेश करना तो अज दूराग की गातर निरुच्ट में आगया तक हुस सारे काप को कर्मीद करें उस सारे कां को अबद बद करें है तो जिसना से को बखाई है उन्मे सुना से के चाहिए को खाई वेके आप जिसना से अजसने कुदा हो कर अग कुछ में नहीं है Lord we need you, Lord we need you, Lord we need you जिसना को बखार है आपकर है में जरी आपकर दो जिसना से का वेके चाहिए को बखाई शावरे सुना से की में तो लोड़े के चाहिए गिर्गे आए तूपा नाविच, गिर्गे रामे तूपा नाविच, मैं मोलो बड़े तेरी आए सुना सिरी, गैं मोलो बड़े तेरी आए सुना सिरी, गैं मोलो बड़े तेरी गशिर्गे नाओ बड़े तूपे नुलच बालगे तूपा ना जाशकर समों बड़े मा जो पालगे कि जो ना बचासुकित गाए राम्स प्रेफ आए स्पी ना जाशकर समों नदिना बारी नहीं को ना दुहा सुड़िका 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 नदिना बारी नदिना बारी मैं हुासा ड़ी के मैं बादेणि झाल्य नदिनी 200 ऐन आदेखर ल्चाओ अ मादाम धनक्स उद्सर वें सम्ना दो आदढल झाल झाल झाल